नमस्कार दोस्तों, मैं किशन पाल, मैं आपको आज बताऊंगा testes की प्रॉब्लम के लिए घरेलू उपचार के बारे में, यानी कि अंडकोष की समस्या के लिए घरेलू उपचार के बारे में। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम हेल्थ से रिलेटेड सभी प्रकार की video इस channel पर अपलोड करते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। Testes में समस्या आने के कई कारण हैं, वो आप सब जानते भी होंगे, जैसे कि रनिंग करना, कूदना, इस प्रकार से अगर हम ज़्यादा मेहनत कर लें तब भी testes में समस्या आ जाती है। जैसे हमने भारी वजन उठा लिया, यानी कि भारी बोझा उठा लिया, जिसके कारण हमें अंडकोष में समस्या आ गई, यानी कि दर्द होने लगा, पेन होने लगा, इस प्रकार की समस्या आ गई। तो ये आती क्यों है? क्योंकि हम जो है सपोर्ट का प्रयोग नहीं करते हैं, यानी कि लंगोट या सपोर्टर का। हमें कोई भी कार्य करें, यानी कि वजन का या रनिंग करें या एक्सरसाइज करें, तो हमें इसका प्रयोग अवश्य करना चाहिए। अंडकोष में दर्द होने के अलावा जैसे कि हाइड्रोसील, वेरिकोसील, इस प्रकार की समस्या अंडकोष की होने लगती हैं और ये आगे चलकर बहुत भयंकर रूप ले लेती हैं। इस और ये समस्या ग्रेडों के हिसाब से चलने लगती है, यानी कि हमने थोड़ा ध्यान नहीं दिया तो ये सेकंड ग्रेड पर पहुंच जाएगी, इस प्रकार से फोर्थ ग्रेड तक पहुंच जाती हैं। तो ये इसका जो है हमें जल्दी ध्यान देना चाहिए। कहने का मतलब ये है जल्दी इसका उपचार करना चाहिए। फर्स्ट ग्रेड पर ही हम इसका उपचार कर लें तो हमारी समस्या ये हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए फिर जानते हैं इसके बारे में। अगर ये समस्या आपको शुरू में ही है तो ये कंट्रोल हो जाएगी आसानी से, यानी कि कहने का मतलब ये है, ये समस्या आपको लगी है, इसका आपको थोड़ा भी अनुभव हो रहा है कि हाँ मुझे ये समस्या हो सकती है, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और इससे आपकी समस्या हल हो जाएगी। इसके लिए आपको प्रयोग करना है लहसुन, कच्चा लहसुन। कच्चा लहसुन की आपको एक कली खानी है सुबह को खाली पेट। इस बात को आपको ध्यान रखना है, एक कली से आपको ज़्यादा नहीं खाना है। दूसरी चीज़ आपको शाम के टाइम ये प्रयोग करना है कि आपको दूध में एक या दो चुटकी हल्दी का प्रयोग करना है। शाम को इसे पीना है खाना खाने के बाद। इसका आपको रेगुलर प्रयोग करना है। इसमें आपको तीसरी चीज़ का भी प्रयोग करना है। तीसरी चीज़ आपको काली मिर्च का भी प्रयोग करना है। इसमें काली मिर्च आपको दिन में चार दाने कम से कम खाने हैं, ज़्यादा भी इसका प्रयोग नहीं करें। इन तीनों चीज़ों से आपकी समस्या अगर ये शुरू में ही है तो आपकी समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। और एक बात का और ध्यान रखें, ये जो है सत्रह साल से लेकर अट्ठाईस साल के बीच के व्यक्ति इसका प्रयोग करें, अन्यथा इसका प्रयोग ना करें। जिनकी उम्र अट्ठाईस साल से ऊपर की है तो वो इसका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। मैं आपको बता दूं कि ये अंडकोशों की कौन सी समस्या में काम करेगा, यानी कि किस किस समस्या में अंडकोशों की काम करेगा ये। ये जो है वेरिकोसील कहते हैं इसे, नसों में ब्लॉकेज वगैरह इस प्रकार की समस्या में ये पूरा काम करेगा। और दूसरी चीज़ दर्द में ये पूरा काम करेगा, अंडकोशों के दर्द में होता है अंडकोशों में, तो इसमें भी आपको ये पूरा काम करेगा। और ये पानी भरने की समस्या यानी कि आपको तुरंत हुई है, एक या दो हफ्ते से ही है और ज़्यादा नहीं है, बहुत हल्का ही फ़र्क है, उन्नीस या बीस का इस प्रकार से कहते हैं, तो ये उसमें भी काम करेगा। और जिनकी बड़ी समस्या है यानी कि ज़्यादा पुरानी समस्या है, दो या तीन साल से ये समस्या है, तो वो जो है वैद्य या डॉक्टर से संपर्क कर लें, क्योंकि ये जो नुस्खा है ये जो है छः महीने तक की समस्या आपको कंट्रोल कर लेगा आसानी से, और वो भी सो दो या तीन महीने में आपकी समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी इस नुस्खे। अंडकोशों में ज़्यादा पानी की समस्या है आपकी तो ये उसमें काम नहीं करेगा। काम करेगा देर से तो ये आपकी समस्या गंभीर होती चली जाएगी, इसलिए इसका प्रयोग ज़्यादा है आपकी समस्या तो ना करें। इसमें आपको सावधानियाँ भी रखनी है। सावधानियाँ इस प्रकार की रखनी है कि अगर आप कोई आयरन के सप्लीमेंट वगैरह या फिर कोई चीज़ आप खा रहे हैं, आयरन की आपके शरीर में कमी है, तो इसमें जो है आपको हल्दी का प्रयोग नहीं करना है, क्योंकि हल्दी में एक करक्यूमिन रसायन पाया जाता है, ये आयरन के पेशेंट के लिए अच्छा नहीं होता है, उन्हें नुकसान दे सकता है। और सावधानी यही रखनी है, इसे खाने से किसी प्रकार की कोई दिक्कत होती है तो वो इसका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। इसमें एक बात का और ध्यान रखना है, अगर ये आपकी दर्द की समस्या में मतलब काम नहीं करता है तब भी आप इसका प्रयोग नहीं करें। ज़्यादा गर्म स्वभाव के व्यक्ति इसका प्रयोग ना करें। किसी को ये नुस्खा खाने से दिक्कत होती है वो इसका प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि हमें अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। स्वास्थ्य ठीक है तो सब ठीक है। ये रही मेरी तरफ से थोड़ी सी जानकारी। video देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. मेरे द्वारा दी गई जानकारी असली एवं सटीक है। ऐसी सटीक जानकारी के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब।